Friends, welcome to my channel KL study. Friends, आज हम करने वाले हैं CTET 20 December first shift के पेपर का एनालिसिस, ठीक है। तो आपकी जो रिस्पॉन्स की आई हुई है उसमें आप मिला सकते हैं। इसमें जो आंसर टिक हुए हैं उस पर ध्यान ना दें, इसमें कई क्वेश्चन गलत भी हो सकते हैं, ठीक है। तो आपको जो क्वेश्चन बताए जा रहे हैं वो मतलब एक दो क्वेश्चन ऐसे हो सकते हैं जो गलत हों, ठीक है। बाकी जो सभी क्वेश्चन हैं आपको सही बताने की पूरी कोशिश की जाएगी, ठीक है। तो देख लेते हैं, पहला क्वेश्चन आया हुआ था बीस दिसंबर, यहाँ आप देख सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर हमने जो roll number sorry application number है उसे छिपा दिया है, ठीक है, तो आप उस पर ध्यान ना दें, ठीक। तो सबसे पहला क्वेश्चन जो आया हुआ है वो था ध्वनि, लय और शब्दों के अर्थ के प्रति सचेतना किस बुद्धि के मूल हैं। तो ध्वनि, लय और शब्दों के अर्थ, ठीक है। तो जब ध्वनि, लय और शब्दों की बात की जाती है तो जो हमारी हावर्ड गार्डनर ने बहुबुद्धि का जो सिद्धांत दिया है, उन्होंने दस प्रकार की बुद्धि बताई थी। तो इन्होंने बताया था कि ऐसे व्यक्ति जो भाषा के माध्यम से किसी को अपने जाल में फंसा लें तो इनमें कौन सी बुद्धि होती है, भाषिक बुद्धि। तो इसका राइट आंसर था हमारा ऑप्शन नंबर फोर, भाषिक बुद्धि, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन आया हुआ है, एक विशेष विषय में ज्ञान और संबंधों को सुव्यवस्थित तथा निरूपित करने के लिए आलेखीय साधनों का प्रयोग क्या कहलाता है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, संकल्पना मानचित्र, जिसे अवधारणा मानचित्र भी कहते हैं, इंग्लिश में इसे कॉन्सेप्ट मैपिंग कहते हैं, ठीक है। इसके प्रवर्तक कौन माने जाते हैं, नोवेक माने जाते हैं, ठीक है। तो यह संप्रत्यय या जो विचार है ये पूर्व ज्ञान और नवीन ज्ञान की ओर बढ़ता है और अधिगम करवाता है। तो इसका राइट आंसर हमारा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आया हुआ था, कौन सा कथन लेव वाइगोत्स्की के मूल सिद्धांत को सही मायने में दर्शाता है। तो ये तीन कथ, चार ऑप्शन दिए गए थे और इसमें से बताना था कि जो लेव वाइगोत्स्की है वो किस पर जोर देते हैं। तो इसका राइट आंसर है हमारा ऑप्शन नंबर बी, अधिगम एक सामाजिक क्रिया है, ठीक है। इनके सिद्धांत का मूल मंत्र यही है, अधिगम एक सामाजिक सोशल इंटरेक्शन की क्रिया है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हुआ नेक्स्ट क्वेश्चन आया हुआ है कि छात्रों को विभिन्न प्रकार की सामग्री का प्रावधान करवाना और उन्हें अधिगम को स्वनिर्देशित करने की स्वतंत्रता देना, मतलब बच्चे को विभिन्न मतलब बहुत सारी सामग्री देना और स्वयं निर्देशित करने की स्वतंत्रता, मतलब बालक स्वयं से करेगा, मतलब खोजेगा, ठीक है। तो किसको बढ़ावा देने की, तो अन्वेषण, अन्वेषण मतलब खोज होता है। तो इसका राइट आंसर हमारा ऑप्शन नंबर फर्स्ट हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है, इनमें से कौन सी नीति छात्रों को चिंता का सामना करने में सहायता नहीं देती। ऐसी एक कौन सी नीति है जो छात्रों को चिंता का सामना करने में सहायता नहीं देती। तो ऑप्शन दिया है, छात्रों को अधिगम की प्रभावशाली और अर्थपूर्ण विधियां सिखाना, बिल्कुल देती हैं। छात्रों को लघु अवधि के यथार्थवादी लक्ष्य निर्धारित करने, बिल्कुल ये भी हो सकता है। छात्रों को अपनी चिंता की अनुभूति का स्रोत पहचानने, ये भी हो सकता है। कक्षा में छात्रों के प्रदर्शन की एक दूसरे से तुलना, तुलना नहीं करनी, ठीक है। तो इसका right answer option number four हो जाएगा, ठीक।
नेक्स्ट क्वेश्चन आया हुआ है, परिवार में आरंभ होने वाली वह प्रक्रिया जिसमें बच्चे अपनी व्यक्तिगत पहचान जानना शुरू करते हैं। तो सीधा अपन को इतना बड़ा क्वेश्चन देखना ही नहीं है, यहाँ सीधा बात क्या है, परिवार, फैमिली। और फैमिली क्या होता है, हमारे समाजीकरण का प्रारंभिक कारक। प्रारंभिक समाजीकरण कहाँ से शुरू होता है, तो परिवार से ही होता है, ठीक है। तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर थ्री हो जाएगा, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन आया हुआ है, उस उदाहरण को चुनिए जो आंतरिक प्रेरणा को दर्शाता है। तो ऐसे उदाहरण हैं, इनमें से एक ऐसा उदाहरण होगा जो आंतरिक प्रेरणा को दर्शाता होगा। तो देख लेते हैं ऑप्शन क्या दिए हैं। रोमा बहुत सी पुस्तकें पढ़ रही है क्योंकि रीडिंग स्टार बोर्ड पर अपना नाम ऊपर लाकर वह अध्यापिका की प्रशंसा, यहाँ अध्यापिका आ गया मतलब दूसरे की प्रशंसा पाना चाहती है, तो ये तो बाह्य प्रेरणा हो गई, ये नहीं हो सकता, ठीक है। नेक्स्ट दिया है, रोशनी परीक्षा में अच्छे अंक के लिए परिश्रम कर रही है क्योंकि उसके माता पिता, यहाँ भी माता पिता नब्बे परसेंट अंक लाने पर घड़ी दिलाने, ये भी बाह्य पुरस्कार होगा, तो ये भी नहीं हो सकता, ठीक है। नेक्स्ट है, अपनी परियोजना कार्य के लिए रवि विभिन्न स्रोत तलाश कर रहा है क्योंकि नई जानकारी में वह रुचि रखता है, वह रुचि रखता है मतलब स्वयं अभिप्रेरित है, इस कारण से वह तलाश कर रहा है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर थ्री, ठीक है। और नेक्स्ट देख लेते हैं, रूमी अपना गृह कार्य पूरा कर रहा है क्योंकि अपने माता, फिर माता पिता आ गया, ठीक है, तो ये भी नहीं हो सकता, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री, ठीक है, आंतरिक प्रेरणा का उदाहरण है। नेक्स्ट दिया है, पियाजे के सैद्धांतिक दृष्टिकोण से नई सूचनाओं को अपने मौजूदा ज्ञान में शामिल करने को क्या कहते हैं। तो देखो यहाँ पर इन्होंने दो टर्म दिए थे, किसने, हमारे जीन पियाजे ने क्या टर्म दिए थे, एक तो दिया था इन्होंने, एक दिया था समावेशन और एक दूसरा दिया था समायोजन, ठीक है। तो ये दोनों हमने बहुत ही अच्छे से पढ़े हुए हैं। क्या कहलाता है समावेशन, जिसे हम एसिमिलेशन कहते हैं। अब इन्होंने थोड़ा सा नाम चेंज कर दिया है, समावेशन ना दे करके यहाँ दे दिया है आत्मसातकरण, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हमारा ऑप्शन नंबर सेकंड होगा। जब हमारी नई सूचना, मतलब पुरानी सूचना में नई सूचना को केवल क्या करते हैं, शामिल करते हैं, तो वो होता है हमारा समायोज सॉरी समावेशन, एसिमिलेशन, जिसे आत्मसातकरण, आत्मीकरण भी कहते हैं, ठीक है। और यदि समायोजन की बात करें तो नई जान, जो पुरानी जानकारी है उसमें नई जानकारी का विरोध करते हैं, ठीक है, थोड़ा सुधार करते हैं, तो वो होता है हमारा समायोजन, एकोमोडेशन। तो यहाँ पूछा है केवल नई सूचनाओं को मौजूदा ज्ञान में शामिल करने को क्या कहते हैं, तो राइट आंसर है इसका आत्मसातकरण, जिसे इंग्लिश में एसिमिलेशन कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, शीर्षगामी सिद्धांत विकास के किस क्षेत्र पर लागू होता है। शीर्षगामी, गामक सिद्धांत, ठीक है, गामक विकास पर लागू होता है, राइट आंसर बी होगा इसका। <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, सतत और व्यापक मूल्यांकन में सतत से क्या अभिप्राय, सतत मतलब रेगुलर, ठीक है, चलता रहे, तो अंकों ग्रेड ये तो नहीं हो सकता, समय समय पर बच्चे समय समय पर नहीं हो सकता सतत, जब सतत करना है तो फिर समय समय की बात यहाँ कैसे हो सकती है, ठीक है। निश्चित अंतराल ये भी नहीं हो सकता, ठीक है, निश्चित अंतराल तो ये भी बोल सकते हैं कि वार्षिक परीक्षाएँ हो गई, ठीक है, टेस्ट हो गए, तो ये भी नहीं हो सकता। यहाँ दिया अध्यापन के दौरान, दौरान मतलब पढ़ाई करते हुए कभी भी बालक को यदि समस्या आती है तो निदान करते हुए उसका उपचार कल करते हुए चलना, ठीक है, मतलब दौरान मतलब रेगुलर। तो इसका right answer option number four हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा समावेश का नियम है? समावेश का नियम कौन सा हो सकता है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर थ्री, व्यक्तिगत विभिन्नताओं को स्वीकार करना। मतलब यदि कोई बालक बहुत इंटेलिजेंट है तो उसे उसके हिसाब से पढ़ाना है ताकि उसको बोरियत ना हो, ठीक है। यदि कोई बच्चा बहुत कमजोर है तो उसकी व्यक्तिगत विभिन्नताओं को ध्यान में रखते हुए उसे पढ़ाना है, ठीक है। तो इस तरह से, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन थ्री हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक प्राथमिक कक्षा में शिक्षक को छात्रों को प्रश्न पूछने के लिए हतोत्साहित नहीं, सजा बिल्कुल नहीं, अनुमति नहीं, ये भी नहीं। इसका राइट आंसर ऑप्शन फोर, प्राथमिक कक्षा में शिक्षक को छात्रों को प्रश्न पूछने के लिए प्रोत्साहित करना चाहिए, ना कि हतोत्साहित, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा विकास का सिद्धांत नहीं है? तो तीन जो ऑप्शन होंगे वो विकास के सिद्धांत होंगे और एक ऑप्शन ऐसा होगा जो विकास का सिद्धांत नहीं होगा। तो देख लेते हैं, विकास आनुवंशिकता और संपोषण, पोषण मतलब पर्यावरण, ठीक है, से प्रभावित होता है, बिल्कुल करेक्ट है। विकास सामाजिक सांस्कृतिक परिप्रेक्ष्य में बिल्कुल, विकास एक धारणी और एक बिल्कुल एक गलत है, <clears throat> ठीक है। विकास जो होता है वो मल्टी डायमेंशनल होता है, बहुआयामी होता है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर यही हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन क्या दिया है, एक सामाजिक संरचनात्मक कक्षा में कौन सी आकलन विधि सबसे उपयुक्त रहेगी? ठीक है, तो यहाँ पर जब सामाजिक संरचनात्मक, समाज मतलब क्या हो जाएगा, इंटरेक्शन होगा, आमने सामने व्यक्ति होंगे, सहयोग होगा, ठीक है। तो राइट आंसर तो इसका ऑप्शन फर्स्ट है, सहयोगी प्रायोजित कार्य, ठीक। <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, भाषा विकास के संदर्भ में संवेदनशील अवस्था कौन सी है? तो हमने पढ़ा हुआ है, जब हमने अवस्थाएं पढ़ी थी तो वहां पर हमने विशेषताएं पढ़ी थी क्या, कि भाषा विकास के लिए प्रारंभिक बचपन का जो समय होता है वो सबसे संवेदनशील होता है। तो यहाँ पर प्रारंभिक बचपन ना दे करके दिया है प्रारंभिक अवस्था, right answer option number first हो जाएगा, ठीक है। <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन है, समीपस्थ विकास के क्षेत्र का संप्रत्यय किसने प्रतिपादित किया, जिसे हम Z P D zone of proximal development कहते हैं, बीच में दी जाने वाली सहायता। तो लेव वाइगोत्स्की इसका राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर नेक्स्ट है, जेंडर रूढ़िवादिता को रोकने के लिए एक अध्यापक द्वारा कक्षा में प्रयोग की जाने वाली कौन सी विधि उचित नहीं है? एक ऐसी विधि दी गई है जो उचित नहीं है। तो देख लेते हैं यहाँ पर उदाहरणों का प्रयोग करना जिसमें लड़के लड़कियां गैर परंपरागत भूमिका, मतलब जो लड़कियां हैं वो लड़कों के और लड़के लड़कियों के काम करेंगे, यहाँ तो ये रोका जा सकता है। कक्षा में बालक बालिकाओं को अलग अलग बैठाने की व्यवस्था करना, ये नहीं हो सकता है, देख लेते हैं और ऑप्शन जेंडर भेदभाव पर ये भी हो सकता है, जेंडर पक्षपात को चुनौती देना तो ये भी हो सकता है। तो यहाँ पर हमें एक करेक्ट आंसर बताना था, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सेकंड, ठीक है। कक्षा में बालक बालिकाओं को यदि अलग बैठाएंगे तो ये तो जेंडर रूढ़िवादिता को दर्शाएगा, बल्कि हमें क्या करना है, कम करना है, हटाना है, तो इसका राइट आंसर सेकंड हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, पारो अपने पिता की बड़ई की दुकान में उनकी सहायता करती है, जहां पर वह लड़की के ब्लॉक टुकड़ों को अपने पिता द्वारा सिखाई गई विधि को सफलतापूर्वक मापती है। उसे हाल में ई डब्ल्यू एस स्कीम के अंतर्गत एक पब्लिक विद्यालय में प्रवेश मिला, जहां पर वह शैक्षिक अपेक्षाएं का सामना करने में असमर्थ है। इस स्थिति में अध्यापक को क्या करना चाहिए? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन फोर हो जाएगा। पाठ्यक्रम और अध्ययन सामग्री को पारो के लिए प्रासंगिक बनाना और पारो द्वारा विद्यालय के बाहर सीखे गए गणितीय अनुभवों का समावेशन करना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा विकास का सिद्धांत इस बात का समर्थन करता है कि संज्ञानात्मक विकास सांकेतिक भाषा विकास का पूर्वगामी है? तो ये हमने पढ़ा हुआ है, जो सांकेतिक भाषा है, जो संज्ञानात्मक विकास जो है वो सांकेतिक भाषा का, तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सेकंड, पियाजे का संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक स्वेर चिंतन आत्मविमोह वाले छात्र जो आयोजित सत्र की सामूहिक क्रियाकलापों को करने में कठिनाई का सामना कर रहा है की सहायता करने के लिए निम्न में से कौन सी विधि समावेशी दृष्टिकोण के अनुरूप नहीं है? तो यहाँ पर नहीं बताना है, ठीक है। तो सामूहिक कार्य के दौरान उपर्युक्त प्रत्यक्ष और लिखित सामग्री ये हो सकता है, बच्चों को कम शोर वाले विश्राम वातावरण ये भी हो सकता है, सामान्य कक्षा में ट्यूटर की मदद लेना ये भी हो सकती है, एक सहायक सामग्री है, ठीक है। बच्चों को वैसे ये नहीं हो सकता, तो यही बताना है कि कौन सा नहीं है, तो option four is the right answer. Next question है, <clears throat> बच्चे किस शिक्षा शास्त्र द्वारा सबसे अधिक अर्थपूर्ण अधिगम करते हैं? तो किसके कारण जो है वो बच्चे बहुत ही अधिक अर्थपूर्ण अधिगम कर सकते हैं? तो राइट आंसर है जब बच्चा स्वयं भाग लेगा, जब स्वयं क्रियाशील होगा, क्रियाकलापों में भाग लेगा तो बहुत अच्छे से अधिगम कर सकता है। राइट आंसर ऑप्शन सेकंड हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लॉरेंस कोहलबर्ग के सिद्धांत के अनुसार किस चरण में नैतिक चिंतन शुरुआती समा-, सामाजिक परिप्रेक्ष्य पर आधारित है? तो हमने इनके तीनों चरण पढ़े हुए हैं, पूर्व परंपरागत स्तर, परंपरागत और उत्तर परंपरागत, ठीक है। तो यहाँ पर सामाजिक परिप्रेक्ष्य की बात की गई है, तो जब बच्चे का जो सामाजिक परिप्रेक्ष्य किस स्तर में शुरू होता है इनके नैतिक विकास के, तो राइट आंसर है उत्तर पारंपरिक चरण, इनका जो तीसरा चरण है। यहाँ इसकी दो अवस्थाएं इन्होंने बताई हैं, कौन कौन सी, एक है सामाजिक अनुबंधन अवस्था और दूसरी होती है सार्वभौमिक नैतिकता, ठीक है। तो इसका राइट आंसर फर्स्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिक्षार्थी को किस प्रकार के लक्ष्य निर्धारित करने के लिए प्रोत्साहित किया जाना चाहिए? किस प्रकार के लक्ष्य को निर्धारित करने के लिए प्रोत्साहित, तो इसका राइट आंसर आत्मपराजित, बिल्कुल नहीं, असफलता ये भी नहीं हो सकता, असफलता बचने के लक्ष्य ये भी नहीं। Right answer option number four, प्रवीणता अभिमुखी लक्ष्य, इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 किस पर बल देती है? परीक्षा के लिए पढ़ाना बिल्कुल नहीं, स्मरण मतलब रटना बिल्कुल ये भी नहीं, बेधन और अभ्यास बेधन बिल्कुल नहीं। राइट आंसर ऑप्शन फोर हो जाएगा, संप्रत्ययी समझ, मतलब बालक को संप्रत्यय जो टर्म है उनकी समझ होनी चाहिए, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक बच्चा जो आंशिक रूप से देख सकता है उसे क्या करना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर ऑप्शन दिए गए हैं, बिना किसी विशेष प्रावधान के नियमित स्कूल में डाल देना चाहिए ताकि स्थिति बिल्कुल नहीं हो सकता। समावेशी, बिल्कुल समावेशी प्रावधानों का पालन करने वाले नियमित स्कूल में जाना चाहिए। समावेशी विद्यालय सभी के लिए हैं, ठीक है, चाहे वो सामान्य बालक हो या विशिष्ट बालक हो, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर छब्बीस, रचिता एक गणित अध्यापिका अपनी छात्रों की भाषा कथन वाले प्रश्नों में सही प्रक्रिया पहचानने में त्रुटियों का विश्लेषण कर रही है, इसके पीछे उसका उद्देश्य क्या है, ठीक है। तो इसके पीछे उसका उद्देश्य क्या है? त्रुटियों को समझना, क्योंकि छात्रों के चिंतन को समझना, बिल्कुल यही है, हमें त्रुटियों को नकारना नहीं है, क्योंकि जो त्रुटियां हैं बालक के अधिगम का हिस्सा होती हैं। दंड स्वरूप ये तो नहीं हो सकता, अभ्यास अधिक प्रश्न बिल्कुल नहीं, और यहाँ पर दिया है कम त्रुटियों वाले छात्रों से पृथक्करण, बिल्कुल ये भी गलत हो, होगा, ठीक है। तो राइट आंसर फर्स्ट हो गया। फिर नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर सत्ताईस दिया है, एक प्रगतिशील कक्षा में कौन सा विकल्प सार्थक शिक्षण सार्थक शिक्षण को बढ़ावा देने के लिए व्यक्तिगत अधिगम विधि का उदाहरण है? निरंतर व्यक्तिगत प्रतियोगिताओं का आयोजन, केवल अधिगम का मूल्यांकन के स्थान पर अधिगम के लिए ये नहीं हो सकता, एक रूपी मान बिल्कुल एक रूपी नहीं, मौखिक दंड ये भी नहीं। तो राष्ट्र सॉरी राइट आंसर फर्स्ट हो जाएगा, निरंतर व्यक्तिगत प्रतियोगिताओं का आयोजन। नेक्स्ट दिया है, निम्न में से कौन सी शिक्षा प्रणाली कक्षा में सृजनात्मकता में सहायक होगी? तो जहां भी सृजनात्मकता क्रिएटिविटी की बात होती है वहां पर अभिसारी चिंतन तो बिल्कुल हट ही जाता है। असहमति के प्रति सहनशील ये भी नहीं हो सकता। इसका right answer option number four होगा, फर्स्ट और सेकंड। कल्पनाशील उत्तरों को स्वीकारना, विचार मंथन पर बल देता है, ठीक है। जब विचार करेगा तभी तो सृजनात्मकता को बढ़ावा मिलेगा, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर उनतीस दिया है, कथन वाला क्वेश्चन था, विद्यालयों को छात्रों में पाठ्य पुस्तकों को याद करके पुनः उगल देने की योग्यता के स्थान पर, मतलब रटकर बता देना, इसके स्थान पर क्या करना है, अपनी आवाज़ उठाने को कहना चाहिए बच्चे को, उसकी जो जिज्ञासा, उसके मन में जो प्रश्न है उसे पूछने देना चाहिए, बच्चे को स्वयं क्रियाशील बनाना चाहिए, ना कि शिक्षक रहे क्रियाशील, ठीक है। प्रश्न पूछने वाद विवाद, अंतःक्रिया करनी चाहिए, ठीक है, बच्चों बच्चों में अंतःक्रिया हो, शिक्षक छात्र में क्रिया हो, ठीक है। समूह कार्य करने की योग्यता विकसित करनी चाहिए। नेक्स्ट दिया है कथन, कारण अधिगम का स्वरूप क्रियाशील और सामाजिक है। जब बच्चा स्वयं क्रियाशील रहेगा तो बिल्कुल ये भी सही है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सेकंड हो जाएगा, ए और आर दोनों सही हैं, और जो आर है वह व्याख्या करता है सही किसकी, ए की, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सेकंड हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर तीस और ये लास्ट क्वेश्चन होगा, ठीक है। मीना अब शब्दों का प्रयोग करने लगी तथा समझने लगी है कि शब्द वस्तुओं के प्रतीक हैं। अब तर्क करने लगी है परंतु प्रत्ययों का संरक्षण और क्रमबद्धता नहीं, तो यहाँ पर प्रतीकों को वह समझने लगी है। और प्रतीकात्मक विचार बालक में जीन पियाजे की किस स्तर में आते हैं? पूर्व संक्रियात्मक स्तर में आते हैं, जो दो से सात वर्ष का होता है, ठीक है। तो ये हुए बीस तारीख के फर्स्ट शिफ्ट के सीडीपी के तीस प्रश्न। यदि आपको अन्य प्रश्न मतलब अन्य जो शिफ्ट में एग्जाम्स हुए हैं CTET के, यदि आप उसका विश्लेषण चाहते हैं तो हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया जाएगा। वहां पर आप या तो अपना शिफ्ट का पीडीएफ सेंड कर सकते हैं या फिर अपना जो एप्लीकेशन नंबर है और डेट ऑफ बर्थ भी सेंड करें ताकि हम आपको आगे आपका विश्लेषण करा सकें, ठीक है। यदि सेशन पसंद आया हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करना। Thank you.